ही फ्रेंश आज देखिए हम आपके लिए जो है एक नया नास्ता लेके आए हैं साम के भूकों के लिए बहुत ही बहतरे नास्ता है साम को जब भी आपको भूक लगे तो आप इसको बिलुकुल जटपट और आसानी से बना सकते हैं साम के नास्ते में लोग कचवरी समोसे सच चोटे-चोटे टुख्रे में काट करके जो है उबालने के लिए चाहते तो हम कूकर में डायरेक्ट उबाल सकते थे विकिन उसमें क्या ना जादा उबल जाता ना आलू तो फिर वह अच्छा नहीं बनता जो रचीपी हम बना रहे उसके लिए जो है बस इसी तरीके से जो है बिल्कुल धिरे धिरे पकते हुए उबलेगा ना तो बहुत अच्छा बनेगा यह रेशी की तो देखिए हमने जो है उबालने के लिए इसको गैस पे चड़ा दिये हैं अब इसको पंदरा मिनेट में जो है ना यह बिल्कुल अच्छा से जीसा मुझे उबला हुआ चाहिए अलू उच्छा से मुझे मिज लेंगे 15 मिनिट में तो चलिए दिखिए अलू उबल चुका है हमारी अब हम इसको थाली में निकाल के ठंडा कर लिए हैं अब इसको एक गिलास के मदद से जो है अब इसको जो है बिल्कुल भरता बना लेंगे भरता बनाने के बाद जहां इ तो मसाले के रूप में देखिए हमने जो है तीन चम्मच आरा रोट लिए हैं इसमें और थोरी आधी चमच देखिए लाल मिर्च ले लिए हैं और वहीं पर स्वाद अनुसा जो है नमक डाल रहे हैं अब इन तीनों को जो है ना हाथों से मिक्सी करेंगे हाथों से बहुत मिक्स होता है ऐसे कोई सी चम्मच बेगरा से मिक्स करो तो तना मजा से नहीं होता है इसलिए हाथ से मिक्स करिएगा और यहीं पर देखिए हमने जो है कुकिंग ओयल लिए थे 25 गराम के मकावले उसको भी डाल करके जो है इसमें जो है इस तरीके से हम बिलुकुल बरता को एक जमा करके दिखे है इस तरह कीन से एक दम बना ली घुड़ बद जो भी आलू है ना सब को एक दम एक तरह से मिक्स करके है ऑं जISH ‫- Άटा गुत्ते देसे लगा दीए हैं अब इसमें नहीं एक हम हाथ में देखिए इस तरीके से इसको बॉल बनाएंगे भब फोल का मन हो इस टेप से बनाईएगा जिस टेप से अभी हम आपको बता रहे हैं बहुत ही पसंद करेंगे बच्चे खाएंगे डेली बोलेंगे कि आप यही किलाईए यही बनाईए तो देखिए हमारा बॉल तयार हो गया है सारे बन करके अब जो है इसको हम तलेंगे कलने के जरूर तलिएगा इसको हम तो इस्टिल की कराई में तल रहे हैं लेकिन आप नौन इस्टिक में तलिएगा नौन इस्टिक में क्यों है बता रहे हैं कि यह चीपकते ज्यादा है आलूग इसलिए जो है नहीं नौन इस्टिक में चीपकेंगे नहीं हमने देखिए इतना भी खराब नहीं होगी तो देखिए इस तरीके से जहन सब आप बना लिजेगा फ्रेंस मेरी रेशीपी अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और आगे रेशीपी इसी तरह से अच्छा मिलते रहेंगे हमें से अच्छे रेशीपी यहां पर देखिए हमने निकाल लिये हैं सारे बॉल और अब देखिए सर्विंग करके दिखा रहे हैं आपको इसको लाज चटनी के साथ खाईए साम के नास्ते में बहुत ही बेहतर ले ठीक है फ्रेंस आज के लिए इतना अगले रेशीपी मिलेंगे